विदिशत जिले के कोतवाली थाना पुलिस ने दो यवाकों को अलग अलग गरफतार किया है एक के पास से ब्राण शोगर तो दूसरे से गाजा जबते किया गया है मामले में कोतवाली थाना प्रवारी वीरेंदर जहाने बताया की मुखिविर की सूचना पर सागर पुलिया च्छेतर से बिक्की चुनार नामा की वक को गरफतार किया है उसके पास से करीब 15 ग्राम ब्राउन शुगर रखा हुगा मिला है जिसकी कीमत करीब 6 लाक रुपए बताई गई है वहीं इसके अलावा अरिहंत विहार कॉलोनी चेतर में गंजबासोदा की महागौर निवासी सोरेश सेन के पास से 6 किलो गांजा जब तो किया गया है जिसकी कीमत करीब 1 लाक रुपए बताई गई है पुलिस ने मामला दरज़क करते हुए जाच शुरू कर दी है विदीशा पुलिस के दोरा प्रकन पंजिवत किये गए है एक तो ब्राउन सुगर का मामला रहा है जिसमें इस्थानी निवासी विक्की चिराड जो लोहंगी मौलने में रहता है जतना पुला रोल पर उससे 15 गिनाम ब्राउन सुगर जिसकी कीमत 6 लाक रुपए के करीवन अनुमानित है को एंडी पीए सेक्ट में गिरफतार किया गया है और आज नियाले पेश पिया जाएगा इसकी भी जानकारी ले रहा है क्योंकि काफी लंबे समय से इसकी यह शौरत थी कि अब जान सुगर बेचने का वो काम कर रहा था जिसके करण की जो नव योट हैं वो लोग नशे की गर्थ में जा रहा है थे जिसके करण की समाज में दुस्क्रवाब पढ़ रहा था जिसके करण की इसके वरुद्ध यह कारवाई की गई जब मोके पर कूरी जानकारी ली गई और मोकेविर के द्वारा जो असूजना प्राप तो इसके पास से 15 ग्राम राम सोगर मिली थी जिसको जब कर लिया गया है दूसरा में एक मामला और है सुरेज सिन महागोर गंजबासवदा के विक्ति जो की गांजा लेकर बैक में जा रहा था यह अर्यंद ब्यार के पीछे मिला और जिस जसे यह चे पिलो गांजा जब किया गया है जिसकी कीमत करीब 1,00,000 र देखिए क्या है तो अर्यंद बिहार से सागरपुलिया के बीच का रोड प्रिसलेंड में ज्यादा नहीं होने के कारण उस गुंसान भी रहता है और इन सब गतिविदियों के कारण वो ऐसे लोगों के लिए ऐसे आपरादिक आसमाजिक तत्वों के लिए सूटेवल माना सकता है परन्तु पुलिस के दोरा निगा रखी जा रही है वहां पर और समय समय पर वहां से इस तरीके की गतिविदियों को संचलित करने वालों के वरुद्ध करवाई की जाती है विदीशा से राजेश रगुबंशी सागल टीब नियूज Greatman International School always thinks different and strives to bring more innovation in the pedagogy and grooms the children to face the challenges of the world We do believe that education is a unique blend of classrooms and playgrounds, of listening and talking, of academic and co-curricular activities, Indian methodology and Western methods and of course fun as well as discipline GIS is celebration of knowledge, eco-friendly, interactive, technology-friendly, vision-oriented, motivating, a very live and organic place Likely, there are also the final videos you can watch on the show I will see you in the show kind of video we are like